डूंगरपुर जिले की बिछीवाड़ा पुलिस ने रतनपुर बॉर्डर चेक पोस्ट पर लॉकडाउन के बीच में प्रदेश की पहली बड़ी कार्यवाही को अंजाम दिया। कोरोना काल में जहां एक और लोगों को आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं शनिवार को बिछीवाड़ा पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी। थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए कार में गुप्त दराजे बनाकर करोड़ों रुपए की राशि का परिवहन करते दो आरोपियों को हिरासत में लिया। जानकारी के अनुसार बिछीवाड़ा पुलिस ने शनिवार को रतनपुर बॉर्डर पर शक के आधार पर नाकेबंदी के दौरान एक कार से साढ़े चार CAROR रुपए कैश जब्त करते हुए कार सवार दो लोगों को गिरफ्तार किया। बिछीवाड़ा थाना अधिकारी मोहम्मद रिजवान खान ने बताया कि नाकेबंदी के दौरान रतनपुर बॉर्डर पर उदयपुर की तरफ से आ रही एक कार को रोककर तलाशी ली गई, जिससे कार में सीटों के नीचे एक गुप्त केबिन बना हुआ पाया गया। पुलिस जवानों द्वारा गुप्त खानों को खोलकर देखा तो उसमें बड़ी संख्या में नोटों के बंडल दिखाई दिए। नोटों के ढेरों बंडलों के बारे में पुलिस द्वारा कार में सवार दोनों लोग गुजरात के पाटन निवासी रणजीत सिंह तथा ऊंझा निवासी नितिन पटेल से पूछताछ करने पर दोनों ही व्यक्ति संतोषप्रद जवाब नहीं दे पाए। कार्रवाई के दौरान बिछीवाड़ा पुलिस ने नोटों से भरी कार को जब्त करते हुए कार सवार दो लोगों को हिरासत में ले लिया। कार को जब्त करने के बाद में पुलिस आरोपियों को लेकर बिछीवाड़ा थाने पहुंची और नोट मशीन द्वारा नोटों के बंडलों में से नोटों की गिनती शुरू की। पुलिस के अनुसार कार में प्राप्त नोटों को गिनने के बाद तकरीबन कुल चार CAROR उनपचास लाख निन्यानवे हजार पाँच सौ रुपये पाए गए, जिसे थाना बिछीवाड़ा द्वारा जब्त कर लिया गया। पुलिस ने दोनों आरोपी रणजीत सिंह तथा नितिन पटेल को गिरफ्तार किया है। डिप्टी मनोज सामरिया के अनुसार प्रारंभिक पूछताछ में आरोपी द्वारा जब्त की गई राशि को दिल्ली से लेकर गुजरात के अहमदाबाद जाना बताया गया। अंदाजा यह भी लगाया जा रहा है कि इतनी बड़ी यह राशि शायद हवाला कारोबार से भी जुड़ी हो सकती है। तस्करों ने यह राशि कार की सीट के नीचे जुगाड़ करके बनाए गए केबिन में छुपा कर रखी थी। लगभग पंद्रह पुलिस कर्मियों ने आधे घंटे तक कार की तलाशी ली, तब जाकर कहीं इसका पता चला। दिल्ली से लेकर बिछीवाड़ा रतनपुर बॉर्डर तक लगभग पचपन पुलिस थाने व चौकियां आती हैं, लेकिन इनसे बचते बचाते तस्कर लगभग 800 किलोमीटर का सफर पूरा करके यहां रतनपुर बॉर्डर तक पहुंच गए। इसके बाद तस्करों को केवल 170 किलोमीटर सफर और तय करना था, लेकिन इससे पहले ही बिछीवाड़ा पुलिस की सजगता से तस्करों को धर लिया गया। लगभग साढ़े चार CAROR रुपए के नोटों की गड्डियों को गिनने के लिए पुलिस को नोट गिनने वाली मशीन का सहारा लेना पड़ा और उसमें भी तीन घंटे का समय लगा। चंद्रमौली चौबीसा के साथ रवि राठौड़, गोल्डी, GOFAN TV, डूंगरपुर, BANSWARA.